ओम श्री गणेशाय नमः, श्री सरस्वतीये नमः, श्री गुरुभ्यो नमः। Life is a beautiful journey. जीवन एक कंटिन्यू यात्रा है। अनुभव हमारी चेतना की अनुभूति है। जैसे पृथ्वी कंटिन्यू अपनी जर्नी में होती है, जिसके कारण पृथ्वी पर जीवन संभव है, जिसके कारण पृथ्वी पर दिन और रात संभव है। सन इज कंटिन्यू इन अपनी यात्रा में है, सूर्य जलते रहती है कंटिन्यू, जिसके कारण पृथ्वी पर जीवन है। इसका अर्थ है कि जीवन जीना और देना, जीने के लिए यात्रा कंटिन्यू है। उसी तरह ईश्वर की भी यात्रा कंटिन्यू है, विदाउट रेस्ट। ईश्वर जागता रहता है, जिसके कारण सृष्टि चलता रहता है। जागना और सोना ठीक उसी तरह जैसे पृथ्वी पर दिन और रात है, सूर्य पर कोई दिन और कोई रात नहीं। कहने का अर्थ है दिन तो है, रात की कोई संभावना ही नहीं होती है। रात नामक शब्द जो है, the word night is only applicable on earth, there is no night on sun. ठीक उसी तरह life is a continue beautiful journey. So bliss is a friend and peace is a friend of life. Bliss and peace के साथ हमारी यात्रा हो, आनंद और शांति हमारा स्वभाव बन जाए तो यात्रा मंगल में होने लगती है। Then it will convert in delightful journey. वो यात्रा को हम शुभम यात्रा, शुभ यात्रा कहते हैं, जो सदा हमें शांति और सुख प्रदान करे। Everything we are gaining through our body, शरीर के माध्यम से ही संसार की सुख की वस्तु हम प्राप्त करते हैं और दुख भी उसके साथ संग्रह होते जाती है। पॉजिटिव एंड नेगेटिव्स दोनों अपने आप कहीं ना कहीं, जैसे दिन और रात है, दोनों का अपना साथ होता है। So if you are just feeling कि हमारा सब कुछ ठीक है, पॉजिटिव है, धनात्मक है, शांतिपूर्वक है, तो नेगेटिव कहीं आती है तो उसे घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि नेगेटिव एंड पॉजिटिव दोनों कहीं ना कहीं कॉइन्सिस, कॉइन के दो पहलू हैं सिक्के के, इसलिए घबराना नहीं है। दिन की तभी संभावना होती है जब रात होती है, सुख की तभी संभावना होती है जब दुख होती है।
ये यात्रा के दो पहलू हैं। This is a part of our beautiful journey. So life is a beautiful journey. इसलिए सुख और दुख दोनों पार्ट है। It is not permanent. Bliss is a permanent, Ananda is a permanent. That is our nature of this self consciousness. हमारी स्वयं की चेतना जो हम है, कहते हैं ना, हे प्रभु आत्मा राम प्रसीदोम, या हे आत्मा राम अमृतेश्वर प्रसीदोम। आत्मा जो अमृत के स्वामी है, आत्मा जो परमात्मा के चैतन्य प्रकट रूप है, शरीर के माध्यम से धारण किए हुए, उसका स्वभाव है आनंद। इसीलिए तो आनंदा की परिभाषा बहुत बृहद होती है। जब कोई संत अपनी स्वभाव में रहता है, स्वभाव को प्राप्त हो जाता है, या कहें समाधि, जो परम शांति और स्वानुभूति स्वस्थिति को प्राप्त हो जाए, स्वदर्शन यानी सभी चक्रों का दर्शन कर ले और स्वयं ब्रह्मा ब्रह्मानुभूति हो जाए, तो सुदर्शन चक्र की शक्ति आ जाती है जो कृष्ण के। तो वो चीज़ बहुत ही बृहद और बहुत ही it's spiritual top level की चीज़ें हैं। बट journey हमारी कंटिन्यू हो, इसके लिए हमारी स्वभाव में शीतलता और आनंद थोड़ा थोड़ा आता रहे, तो लाइफ हमारा एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जाता है और जीने का हमें आनंद भी मिलता, मज़ा मिलता है। The only joy is not in senses. Sense में यानी इंद्रिय में जॉय है, सुख है, ऐसा नहीं है। The sense is generated by consciousness. यदि कॉन्शसनेस ना हो, चेतना ना हो, तो इंद्रिय कुछ नहीं कर सकती। यदि मोटर कार में इंजन है, सब कुछ है, करंट प्रोड्यूस ना हो, तो नथिंग is, ना इंजन की वैल्यूएशन है, ना उसके बॉडी पार्ट्स की वैल्यूएशन है। सो करंट मीन्स की चेतना, कॉन्शसनेस is our own प्राणिक ऊर्जा। This is the cosmic energy जो स्पेस में फैली हुई है। कितना सुंदर स्पेस है, यानी खुला खुला है, स्वच्छंद हैं हम। कितना सुंदर बनाया स्पेस खुला, जिसमें प्राण स्वरूप परमात्मा भरा हुआ है। इस प्राण स्वरूप परमात्मा को कैसे हम अपनी चेतना में भर ले, जितना हो सके, और फैला दे अपनी चेतना को स्पेस में, और फिर कॉस्मिक आनंद का हम, हाँ, cosmic bliss of cosmic nature का हम अनुभूति करें। This is really a fantastic joyful life.
और, और, और इस आनंद की हम कोई परिभाषा भी नहीं कर सकते। This is beyond our definition of through words. So life is a beautiful journey. Enjoy yourself with nature and self consciousness. Hari Om, Hari Om, Hari Om.